वो कहावत तो आपने सुनी होगी कि अगर किस्मत खराब हो तो ऊंट पर बैठे शख्स को भी कुत्ता काट लेता है। कुछ इसी तरीके का किस्सा kanpur में दिल्ली नंबर की गाड़ी से जा रहे चार लड़के और लड़कियों के साथ हो गया। दरअसल सचेंदी इलाके में दिल्ली नंबर की गाड़ी से, जिस पर पुलिस का स्टीकर लगा हुआ था, दो लड़के और दो लड़कियां जा रहे थे। अचानक गाड़ी के बोनट के अंदर से धुआं निकलने लगा। ये देखकर गाड़ी में सवार लोगों ने गाड़ी भौती स्थित सेंट्रल बैंक के पीछे एक हॉट मिक्स प्लांट पर जाकर खड़ी कर दी और वहां पर उपस्थित कर्मचारियों से गाड़ी पर पानी डालने के लिए कहा। कर्मचारियों ने वहां लगे पाइप से गाड़ी पर पानी डाला और आग बुझाने के लिए लड़कों से गाड़ी का बोनट खोलने के लिए कहा, लेकिन गाड़ी में सवार लोग बोनट खोलने में आनाकानी करने लगे। मामला संदिग्ध लगने पर कर्मचारियों ने पुलिस को सूचना दे दी। मौके पर पहुंची पुलिस ने जब गाड़ी का बोनट खुलवा कर देखा तो बोनट के नीचे गांजे के 15 से 20 पैकेट चिपका कर रखे गए थे। मौके से पुलिस ने 3 बैग भी बरामद किए, जिनको कब्जे में लेकर आरोपियों से पूछताछ की जा रही है। पुलिस ने जांच में पाया कि कार में दिल्ली रजिस्ट्रेशन की फर्जी नंबर प्लेट लगी है। पुलिस का स्टीकर भी गाड़ी पर लगा हुआ था।
थाना सचेंडी क्षेत्रांतर्गत भोती क्षेत्र में एक गाड़ी में आग लगने की सूचना प्राप्त हुई, जिस पर तत्काल स्थानीय पुलिस के द्वारा मौके पहुंचा गया और जब गाड़ी की आग बुझाई गई तो वहां एक अजीब प्रकार की एक गंध गाड़ी के अंदर से आ रही थी और जब बोनट को खोला गया तो बोनट के अंदर लगभग 22 किलो गांजा बरामद हुआ, जिसमें काफ़ी गांजा जल चुका था और काफ़ी सुरक्षित बचा हुआ था। इस पर जो गाड़ी में सवार 4 व्यक्ति थे, जिसमें 2 पुरुष थे और 2 महिलाएं थे, उनको तत्काल मौके पर पुलिस के द्वारा हिरासत में लिया गया। गाड़ी को आग बुझाने के बाद सीज करके थाने पे लाया गया और इस प्रकरण में NDPS धारा के अंतर्गत सुसंगत धाराओं में अभियोग पंजीकृत करके अग्रिम विधिक कार्रवाई की जा रही है। ये जो 4 लोगों को पुलिस के द्वारा हिरासत में लिया गया है, इसमें एक लड़का दिल्ली का रहने वाला है, जो 2 लड़कियां हैं वो छत्तीसगढ़ की रहने वाली हैं और ये जो दूसरा लड़का है वो यूपी के बिजनौर ज़िले का रहना बताया गया है। ये सभी सूचनाएं अभी प्रारंभिक पूछताछ में सामने आई हैं और इनके बाकी इनके वेयर अबाउट्स के बारे में और ये किधर से आ रहे थे, इन सब के बारे में हमारी टीम इनसे पूछताछ कर रही है। शीघ्र ही जो जानकारियाँ मिलेंगी आपके साथ भी शेयर की जाएगी।
सर, ये गांजा लेके जा किधर रहे थे?
अभी तक इन्होंने बताया कि ये उड़ीसा से आए हैं और ये दिल्ली जा रहे थे, किंतु इसकी पुष्टि अभी हमारे द्वारा की जाएगी। इनकी बाकी चीज़ों के साथ इनके जो मैंने बताया कि अभी पूछताछ में जो चीज़ें सामने आएंगी उसको कंफर्म करेंगे और फिर सभी डिटेल्स आपके साथ भी शेयर करेंगे।
कहते हैं ना कि साजिश कितनी भी गहरी क्यों ना हो, आखिर में पोल खुली जाती है। कुछ ऐसा ही हुआ इन शातिरों के साथ। फिलहाल पुलिस का स्टीकर लगाकर जो जालसाजी का ये प्लान कर रहे थे, वो प्लान तो अब इनका फेल हो चुका है। आपका इस खबर पर क्या कुछ कहना है, कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। kanpur से सिमर चावला की रिपोर्ट, UP Tak।